डिफिनेटली मैं यह नहीं कहता है कि आप यू अल्विस टॉक अबाट कॉमन टर्म्स मैं आपके बहुत सारे शोज देखा हूँ यू टॉक अबाट कॉमन टर्म्स बट वाई बाई नेम वाई नोट बाई नेम एज हुमानिटी बाई साब ने बहुत अच्छा सवाल किया तो क्या आपको लगता है कि कोई भी इंसान कुछ गलत कर पाएगा कहीं पर कोई औरत को अलग से पढ़ता करना पढ़ाएगा जैसे आपने एक एक एक्जामबल दिये था पहले सवाल पे कि जो मिनी स्कर्ट पहने और जो बुर्खा पहने तो मिनी स्कर्ट पे नज़र पढ़ेगी पर अगर वो इंसान खुद पढ़ा लिखा हो जिसकी नज़र जा रही है तो क्या आपको लगता है वो नस्कर्ट वाली पर भी अलग से नज़र रखेगा बहुत अच्छा सवाल किया गलती तो उसकी है जो अलग से देख रहा है बहुत अच्छा सवाल है बहुत अच्छा सवाल है पहला सवाल मेरे कई सवाल है मैंने आपको पहले ही कहा था मैंने पहले ही आपको कहा था कि हमारे कई सवाल है शरूर बाइसाइब ने पहले सवाल किया था कि युमेनिटी युमेनिटी होना चाहिए मतलब इंसानियत धर्म क्यों इस्था, इस्था मुसल्मान बन नहीं सकते तब तक जब तक अच्छे इन्सान नहीं है, पहले अच्छा इन्सान भी यह बाद में दूँगा, पहले सवाल आफ समझ़रें आप जब तक अच्छे इनसान नहीं है तब तक आफ अच्छे बुस्लमान बन ही नहीं सकते समझे आप पॉइन नंबर वन पॉइन नं नंबर टू लेकिन तिरिफ अच्छा इंसान होना काफी नहीं हमाई लिए अप समझे ना अच्छा इंसान मतलब just pass school हम चाहते एक graduation हो आपके इतने करीब आना आपसे इतने बात करना मैं पहले दोनों सवाल का जवाब दूँगा और आपको वक्त दिया जाएंगा तो अच्छा इंसान होना जरूरी है लेकिन पहला नमबर पे आप बोलते हैं धर्म की क्यों बात कर रहे हैं मैं धर्म की इसली बात करता हूँ कि लोग धर्म को मानते हैं और मैं यकसानियत पर बात करता हूँ बिल्कु सही का आपने similarities not differences तो मेरा सही मकसद है आपस में यकसानि क्योंकि उसकी बात मानों जो हमारा बनाने वाला है खुदा अब समझ्रे रखिएए आप जो कहिंगे इंसान एंसे महीं जिसने हमें बनाया आप और हम इनसान को जानते है सबसे बेतर कुछ जानता है हम आपको बनाने वाला डॉक्टर रोने के नाते मैं शायद आपसे ज्यादा बेतर जानता हूं क्योंकि मैं स्टडी किया हूं लेकिन जितने डॉक्टर दुनिया में बेस्ट डॉक्टर हो सब को मिला कि उससे उपर हमारे बनाने वाला हमारा खालिक हमको बनाने वाला, वो जानता है कि दिमाग किस तरीकी से इंसान का चलता है, तो वो जो मैं कहता है, वो सबसे बेश्ट है, इसलिए, इस किताब में आपको एक भी वर्स, एक भी अलफाज नहीं मिलेगा जो इंसानित की खिलाफ है, आपको गलत फहमी हो सकती है, कि ये खिलाफ हो स क्योंकि अल्ला के आखरी किताब है, इसके अंदर एक भी आयत, इनसानित के खिलाफ ने, जितने पहले किताब है, उसके अंदर मिलावट हो चुकी है, मैं कभी भी ये नहीं कह सकता हूं, कि हमारे बनाने वाला खुदा ने कहा है, कि जब आपका शोहर मर जाए, उसके चिता दो, लिखा है लिकिन वेद में, कुरान में क्या लिखा है, पहले एदायत, इल्म दो, आवरत और मर्त को, अगर कोई मुस्लमान नहीं देख रहा हो गलत कर रहा है, उसको सदा होईगी, नहीं समझ रहे हैं, मुस्लिम को मत देखो, तो इसलिए मैं जब केताब इसलाम, इसल मेरे खौाइशे खुदा के हवाले करने के बाद, और जो भी शक्स ऐसा करता है, उसे कहते है मुस्लिम, मैं तकाबल मजाइब का स्टूडिन्ट हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ, अच्छी बास सिर्फ लेता हूँ, और बोलता हूँ, कमस कम इसके ओपर तो अमल करो, आपक तक्रीर में एक भी गहर इंसानी बात की मैंने, एक एक भी गहर इंसानी बात की नहीं की, तो जब मैं आज एक भी गहर इंसानी बात नहीं किया हूँ, अगर मैंने कोई गहर इंसानी बात किया, तो आप कह सकते हैं, आप गयर इंसानी बात की नहीं की, अब समझे ना, तो मै आपका जो दूसरा सवाल था आपको दूसरा सवाल क्या था भाई साम देखे वक्त के साथ हर चीज बदलती है आपने कहा एकॉर्डिंग टू बाइबल एंड कुरान जैसा लिखा था कि आडम और ने देव फर्स पीपल जो पहले आए उसके बाद जैसे आपने बताया कि having sex with the same birth आपने कुछ ऐसा बताया था कि they can't have relations to work के साथ जैसे यह चीजे बदली वैसे वक्त के साथ जैसे आपने अभी बताया कि कुरान सबसे आखिर में आए लास्ट में आए जो मुझे खुद पता नहीं क्योंकि मैं आज मेरा मानना यह है कि शायद हर चीज उपर वाले ने कहीं किसी सोर्च से इंसान को बेजी और यह आज कुरान आए हुए कई अर्सा कई बरसो और कई वक्त गुजर चुका है मेरे ख्याल से इसमें भी कई बदलाव आने चाहिए जहां पर इंसानियत को बहुत हक मिलना चाहिए आज के दिन में आज आप उतने ही कहते हो जितना इसमें बाउंडेशन आपको दिया गया है आपको जो लिखा हुआ है आप वही तक बोलते हो लेकिन उसके आगे कई हते हो अलाठाला जितनी हरे को बिल्कुल सही जितना लाठाला हरे को इदा YouTasya ल् alluded बेले चेते हुद्या जितना हुआ देता होतना अल्बाय आपको जिस पासा वाल कि जस तरीके 가운데 आगे बढते हैं उस तरीके से उसूर बदलते जाते हैं फिलक्ल सही लेकिन बन्या दे उस लिकिन जो small aspects है that may change. और 1400 साल पहले आखरी पैगमबर मुहम्माद सल्लाव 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 को बहिजा. जब आखरी पैगमबर बहिजा, लिए अल्लाव फर्माते सुरह माइदा में सुरा नमर 5 आएट नमर 3 में कि this day I have a complete my favor on you and I have chosen for you Islam. इस दिन मैंने मेरा favor इंसानियत पर complete किया और आपके लिए चुना इसलाम, इसलाम माने, आप अमन हासिल करेंगे, अपनी खोईशे अल्लाव के हवाले करने के बाद, इसके बाद, even the minor rules जो है, वो fix हो गए, इसके बाद बदलेंगे नहीं, क्योंकि अल्लाव के आखरी रसुल म इसका जिकर वेद में भी है, तो सारे किताबें कहती है, कि एक खुदा को मानो, बुद परस्ति मत करो, और पईगंबर आएंगे, उसमें से आखरी पईगंबर होगा मुहम्मद स्लाव सल्लम, उसकी बात मानो, तो आप वेद भी पढ़ेंगे, तो यह लिखा, बाइबल से डारेक्ट बात करके वही नाजिल कर रहा है, तो उसको जरूरते साइकेटरिस की, वहां तक शायद रास्ते नहीं खुले, शायद ऐसा हो सकते हैं, क्यूंकि अल्ला ताला फर्माते हैं कि इस कुरान को कोई बदलेंगा ने, अल्ला ताला इफासत करेंगे, और कुरान में ने लिखिया है कि मुहम्मद सुल्ण आखरी पैगंबर है, उसके बाद अगर कोई भी दावा क्या में पैगंबर हूं, उसका मतलब अल्ला जुड़ बोले ना, उस बिल्ला, तो होई नहीं सकता है, आप समझें ना, तो अल्ला तो सजी बोलेंगे, तो अल्ला जब सज बोल प्राइन शरीफ, होग्द आंस तो इस्टम्तियू थाइन शरीफ, होग्द आंसे तो एक्ष्ट्यू. Thank you.